हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल नित्या लेक्चरर में। आज की इस video में हम कक्षा छः के गणित में NCERT का पाठ एक अपनी संख्याओं की जानकारी के सारे कंसेप्ट इस video में मैं बताऊंगा। अगर आप ये वीडियो देख लेते हैं तो आप अपने आप से भी सारे क्वेश्चन कर लेंगे। इसके अतिरिक्त मैं सारे एक्सरसाइज के भी क्वेश्चन बताऊंगा अगली वीडियो में। तब तक के लिए इस वीडियो को देखिए और इस वीडियो को देखने के बाद से मुझे आशा नहीं बल्कि पूरा विश्वास है कि आप अधिक के अधिक क्वेश्चन आप खुद सॉल्व कर लेंगे। ठीक है, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक देखिए। हमारा एक पॉइंट आता है, वो है हमारा भारतीय संख्या प्रणाली या भारतीय संख्या पद्धति। ठीक है, क्या होती है भारतीय संख्या पद्धति के बारे में जानना है। ये हमारा प्रथम एक्सरसाइज 1.1 एक्सरसाइज में मिलेगा। ठीक है, भारतीय संख्या पद्धति। तो जान लेते हैं भारतीय संख्या पद्धति। भारतीय संख्या पद्धति वे पद्धति होती है जो भारत में बोली जाती है, यानी कि भारत में जो संख्याओं को कहा जाता है, संख्याओं अगर संख्याएं मिलाकर कुछ बनाई जाती हैं बड़ी सी, उसको भारत में किस तरीके से बोला जाता है उसे हम भारतीय संख्या पद्धति कहते हैं। ठीक है, तो भारतीय संख्या पद्धति में कुछ चीज़ें आपको ध्यान देनी है जो आप पाँचवीं क्लास में और चार चौथी क्लास में आपको पता होंगी। ठीक है, तो देखिए क्या चीज़ें हैं। इकाई, इकाई क्या होती है आपको पता है, किसी भी अगर ज़्यादा नंबर होगा तो पीछे से हम गिनते हैं। ठीक है, तो इकाई का मतलब होता है वन। ठीक है, तो यानी कि एक अंक वाली जितनी भी संख्याएं हैं वो इकाई होती है, और एक से नौ तक की संख्याएं क्या कहलाती हैं, इकाई में आती हैं। उसके बाद से जब भी दहाई की बात होती है तो दहाई का मतलब होता है दस, यानी कि दस के ऊपर वाली जितनी भी संख्याएं आएंगी वो हमारी क्या होंगी, दहाई होंगी। लेकिन कहाँ तक, दस से लेकर के निन्यानवे तक, निन्यानवे तक की संख्याएं ही, यानी दो अंकों वाली संख्याएं ही हमारी दहाई कहलाएंगी। ठीक है, उसके बाद से सैकड़ा, सैकड़ा की बात करते हैं तो सैकड़ा में क्या होगा, सैकड़ा का मतलब ही हो रहा है कि सौ, यानी कि सौ से अधिक जो भी संख्याएं होंगी वो हमारी क्या कहलाएंगी, सैकड़ा कहलाएंगी। ठीक है, और कहाँ तक की संख्याएं होंगी, नौ सौ निन्यानवे तक की होंगी, यानी तीन अंकों वाली जितनी भी संख्याएं होंगी वो हमारी सैकड़ा कहलाएंगी। ठीक है, अब बात करते हैं हज़ार, तो हज़ार में कितना जीरो होता है, तीन जीरो होता है। ठीक है, हज़ार, हज़ार में कितना जीरो हो जाएगा, तीन जीरो। उसके बाद से दस हज़ार आता है, दस हज़ार में कितना जीरो, चार जीरो। उसके बाद से हमारा आता है लाख। ये सब चीज़ें आपको पाँचवीं क्लास में पता होंगी। ठीक है, नहीं भी पता होंगी तो बिल्कुल अच्छे से बता रहा हूँ, बिल्कुल भी आ, मैं ऊपर ऐसे मतलब डिफिकल्ट चीज़ें नहीं पढ़ा रहा हूँ, बिल्कुल आसानी से आपको समझ में आ रही होंगी। ठीक है, इसमें होती हैं पाँच जीरो। उसके बाद आता है हमारा दस लाख, दस लाख में छः जीरो। उसके बाद आता है हमारा करोड़, करोड़ में कितने जीरो, सात जीरो। उसके बाद आता है हमारा दस करोड़, इसमें कितने जीरो होते हैं, आठ जीरो। ठीक है, दस करोड़ में कितने जीरो, आठ जीरो। ऐसे ही हमारा आता है अरब, दस अरब। ठीक है, तो वो भी लिख देते हैं, अरब, अरब में कितना जीरो, नौ जीरो।
दस अरब, इसमें कितना जीरो, दस जीरो, ठीक है, इसमें दस जीरो। इस तरीके से हमारी होती हैं संख्याएं और इस तरीके से भारतीय पद्धति में पढ़ा जाता है। एक को इकाई, दो नंबर वाली संख्याओं को दहाई, तीन नंबर वाली संख्याओं को सैकड़ा, चार नंबर वाली संख्याओं को हज़ार और पाँच नंबर वाली संख्याओं को दस हज़ार, छः नंबर वाली संख्याओं को लाख, सात नंबर वाली संख्याओं को दस लाख, आठ नंबर वाली संख्याओं को करोड़, नौ नंबर वाली संख्याओं को दस करोड़, दस नंबर वाली संख्याओं को अरब और ग्यारह नंबर वाली संख्याओं को दस अरब कहा जाता है, ठीक है। इसको अब देखिए, ये सब चीज़ें बेसिक चीज़ें हो गई जो आपको छोटे-छोटे क्लासों में भी पता होगी। अब एक चीज़ आपको और बता देते हैं, जहाँ पे ये हमारा दस लाख आता है, जहाँ पे दस लाख आता है, इसे ही हम क्या कहते हैं, एक मिलियन कहते हैं, ठीक है। दस लाख को हम क्या कहते हैं, मिलियन, इसको हम क्या कहते हैं, मिलियन, इसे हम एक मिलियन कहते हैं। और ये किस पद्धति में, अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में, ठीक है। यही अंतर्राष्ट्रीय पद्धति की बात की जाए, यहीं पे हम लिख दे रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय पद्धति। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में दस लाख को हम क्या कहते हैं, मिलियन। वही करोड़ को हम क्या कहते हैं, दस मिलियन। करोड़ को क्या कहते हैं, दस मिलियन। दस लाख को क्या कहते हैं, मिलियन, और करोड़ को दस मिलियन। और यही बात की जाए दस करोड़ को, इसे हम कहते हैं सौ मिलियन। इसे क्या कहते हैं, सौ मिलियन। इस बात को ध्यान रखिएगा, तब आप एक्सरसाइज वन पॉइंट वन के बहुत ही आसानी तरीके से क्वेश्चन सारे कर ले जाएंगे, ठीक है। अरब में, अरब को क्या कहते हैं हम, अरब को कहते हैं हम बिलियन। क्या कहते हैं, बिलियन। और दस अरब को क्या कहते हैं, दस बिलियन, दस बिलियन। तो इतना काफ़ी है आपको समझने के लिए। तो इतना अगर आप तैयार रखते हैं तो आपकी एक्सरसाइज के सारे क्वेश्चंस हो जाएंगे, ठीक है। तो ये अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हमने बताया, रेड पेन से जो है ये अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में हमने बताया कितना को कितना कहा जाता है, ठीक है। तो ये बेसिक सी चीज़ें हो गई, आपको ध्यान रखना है। एक बात और, आप कॉपी पेन लेकर के बैठिए, सारी चीज़ें अगर आप नोट करके नोट्स बना लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही बेहतर होगा, क्योंकि बहुत ही अच्छे तरीके से मैं नोट्स इसमें बताता जा रहा हूँ और बनाता जा रहा हूँ, ठीक है। तो जितने भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं उनको मैं नोट करके लिखवाता भी रहूँगा, और जो भी चीज़ें आपको मुझे लगेगी कि ज़रूरत है आपको, उस चीज़ों को हम लिखवाते रहेंगे या लिखते रहेंगे, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ हम बता दें आपको, तो जो भारतीय संख्या, अ, प्रधा-, अ, प्रणाली होती है, यानी भारतीय संख्या पद्धति होती है, एक, एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा, भारतीय संख्या पद्धति, भारतीय संख्या पद्धति के बारे में बात करें तो इसमें कुछ चीज़ें आपको याद रखनी है। क्या चीज़ें याद रखनी है? देखिए, भारतीय जो संख्या पद्धति होती है ना, इसमें क्या होता है कि जो पीछे से पहले तीन अंक के बाद अल्प विराम लगता है, ठीक है। अल्प विराम वाला चीज़ बता रहे हैं जो कि आपके एक्सरसाइज वन पॉइंट वन में मिलेगा ऐसा क्वेश्चन, ठीक है। तो अगर हम एक एग्जाम्पल लें, कोई सा भी एक एग्जाम्पल लें, जैसे कि मान लीजिए five three eight four five six three four, अगर ये हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, कोई ऐसी संख्या ले रहे हैं, ठीक है, भारतीय संख्या पद्धति की बात कर रहे हैं अभी, ठीक है, उसके बाद से अंतर्राष्ट्रीय में भी आएंगे अभी। देखिए, भारतीय संख्या पद्धति में एक नियम होता है। नियम क्या होता है कि जब भी इस संख्या में, कभी-कभी आप देखे होंगे कैलकुलेटर में जब आप कैलकुलेट करते हैं कोई भी नंबर, तो आपके, आपको नंबर के बीच में कामा दिखाई देता है। उस कामा को कैसे लगाया जाता है, इसी चीज़ को हम यहाँ पे सिखाने वाले हैं। तो जैसे कि एक कोई रैंडमली हमने संख्या ले लिया, बड़ी सी संख्या ले लिया, अब इसको हम दहलाएंगे, दहला करके देख लेते हैं एक बार दहलाने हमें आता है कि नहीं, बस इसके लिए हम कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि इसको हम इकाई बोलते हैं, इसको दहाई यानी कि दो नंबर क्या होते हैं दहाई, इसको सैकड़ा यानी तीन नंबर क्या होते हैं सैकड़ा होते हैं, उसके बाद से हज़ार, उसके बाद दस हज़ार, उसके बाद लाख, दस लाख, करोड़ तक है, ठीक है। करोड़ तक की हमने एक संख्या ले ली है। अब देखिए, जो भारतीय संख्या पद्धति होती है ना, इसमें कामा कैसे लगाया जाता है, जो कामा लगा होता है जिसे हम अल्प विराम कहते हैं, कैसे लगाया जाता है। भारतीय संख्या पद्धति में पहले तीन अंक के बाद कामा लगाया जाता है। इधर से तीन अंक गिनेंगे, एक दो तीन, इसके बाद कामा लगा देंगे, ठीक है। उसके बाद से दो दो के बाद कामा लगता है, एक दो, अब कामा लग जाएगा, उसके बाद फिर एक दो, अब कामा लग जाएगा। इसके बाद से तो कोई नंबर है नहीं, तो अब कामा नहीं लगाएंगे, ठीक है। इस तरीके से लगता है। पहले देखिए, ध्यान दीजिए, पहले तीन अंक के बाद कामा लगता है, उसके बाद दो दो अंक के बाद कामा लगता है, यानी कि ये दो दो अंक के बाद कामा लगा है, ठीक है, इस तरीके से। तो इसको नोट करके रख लीजिए। अब देखिए, इसको कामा लगाया क्यों जाता है, ये चीज़ें थोड़ा सा समझ लीजिए। कामा इसलिए लगाया जाता है क्योंकि मतलब इससे आसानी होती है आपको लिखने में, अगर शब्दों में लिख रहे हैं या बोल रहे हैं इसको, या इसको अगर पढ़ना हो तो आपको आसानी होती है, जल्दी से पढ़ लेते हैं। जैसे कि इस पाँच को एक ही बार पढ़ेंगे, थर्टी एट को एक तरफ से पढ़ेंगे, फोर्टी फाइव को एक बनाकर पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये जो हमारा आ जाएगा हज़ार में आ जाएगा, ये सैकड़ा में आ जाएगा, ऐसे ही ये लाख में आ जाएगा, ये करोड़ में आ जाएगा, इस तरीके से बन जाता है। तो देखिए कैसे लिखेंगे इसको शब्दों में। शब्दों में क्या लिखेंगे इसको हम लिखेंगे, पाँच करोड़ पे है ना, देखिए सबसे पहले तो तीन क्या है हमारा सैकड़ा पे है, पैंतालीस क्या है दस हज़ार पे है, और ये अड़तीस क्या कितना पे है दस लाख पे है, और ये पाँच क्या है करोड़ पे है। तो पाँच को हम क्या लिखेंगे करोड़, पाँच करोड़, इस कामा, कामा में जो भी है उसको पूरा पूरा ले लेते हैं। अड़तीस है ना तो अड़तीस लिख देंगे, पाँच करोड़ हो गया अड़तीस, सॉरी यहाँ पे अड़तीस, पाँच करोड़ अड़तीस लाख, ठीक है। उसके बाद से पैंतालीस है ना, तो पैंतालीस लिखेंगे पूरा, पैंतालीस हजार। उसके बाद से हमारा छः सौ चौंतीस, छः सौ चौंतीस, ठीक है। तो इस तरह से हम इसे शब्दों में लिखेंगे या पढ़ेंगे इसको। तो भारतीय संख्या पद्धति में आपको समझ में आ गया कि कामा कैसे लगेगा, पहले तीन अंक के बाद कामा लगेगा, उसके बाद से दो दो अंक के बाद कामा लगेगा, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा कि पहले कितने अंक के बाद लगेगा, तीन अंक के बाद लगेगा और दो दो अंक के बाद लगेगा। तो ये चीज़ें हम आपको बताना चाहते थे, ये चीज़ें आप समझ गए होंगे। अब बात करते हैं अंतर्राष्ट्रीय पद्धति के बारे में, ठीक है। किसके बारे में? अंतर्राष्ट्रीय पद्धति के बारे में, अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति। देखिए इसको मैं बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर दूंगा, बिल्कुल भी आपको भारतीय संख्या पद्धति में, अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में थोड़ा सा भी डाउट नहीं बचेगा अगर ध्यान से आप वीडियो को देखते हैं तो। ध्यान से मेरी बातों को सुनिए। देखिए जैसे कि कोई हम रेंडमली नंबर ले लेते हैं, जैसे कि three nine eight eight seven six three two eight, ठीक है, ऐसा कोई हमने नंबर ले लिया है। अब देखिए इसमें हम देखेंगे कि ये जो तीन है ना, ये जो तीन अंक है हमारा, तीन अंक है, ये हमें सैकड़ा बताता है। क्या बताता है? सैकड़ा बताता है। उसके बाद से जो तीन अंक है ये हमें क्या बताता है? हज़ार बताता है, हज़ार को रिप्रेजेंट करता है, हज़ार बताता है। और ये जो तीन अंक है ये हमें मिलियन बताता है। अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति की बात हो रही है, ध्यान दीजिएगा, ये हमें क्या बताता है? मिलियन बताता है, ठीक है। इसके बाद अगर कोई नंबर आ जाएगा तो वो हमें बिलियन बताएगा। एक नंबर हो या तीन नंबर हो या दो नंबर हो या कुछ भी हो, उसके बाद हमारा जो भी नंबर आएगा वो मिलियन, बिलियन में हो जाएगा, सॉरी, ठीक है। ये हमें क्या बताता है? तीन अंक सैकड़ा। ये तीन अंक क्या बताता है? हज़ार। ये तीन अंक क्या बताता है? मिलियन बताता है, ठीक है। तो इसमें एक चीज़ आपको बता दें कि अंतर्राष्ट्रीय पद्ध-, संख्या पद्धति में कामा कैसे लगाया जाता है। तो इसमें तीन तीन अंक के बाद कामा लगाया जाता है। जैसे कि ये तीन अंक है ना, यहाँ पे कामा लग जाएगा, और ये तीन अंक है, एक दो तीन, यहाँ पे कामा लग जाएगा। भारतीय संख्या पद्धति में हम क्या कहते थे, पहले तो तीन अंक के बाद कामा लगाते थे, लेकिन उसके बाद दो दो अंक के बाद कामा लगाते थे। लेकिन वही हम अंतर्राष्ट्रीय पद्धति संख्या पद्धति में पहले तीन अंक के बाद कामा लगाएंगे, उसके बाद से हम तीन अंक के बाद लगाएंगे, फिर तीन अंक के बाद लगाएंगे, ठीक है। तीन अंक के बाद लगा दिया हमने, इतना हमारा है। इसको शब्दों में कैसे लिखेंगे थोड़ा समझ लीजिए, उसके बाद बताते हैं कि कामा लगाया क्यों जाता है। और कामा लगाया जाता है तो भारतीय संख्या पद्धति में तीन को गिन करके उसके बाद दो दो का और इसमें तीन तीन का क्यों लगाया जाता है, ये भी हम चीज़ें आपको क्लियर करेंगे। सबसे पहले इसको हम थोड़ा सा लिख लेते हैं, अ, शब्दों में। इसको शब्दों में हम कैसे लिखेंगे, किस तरीके से इसको पढ़ेंगे, पढ़ने में आसानी किस तरीके से होगी कामा लगाने के बाद। ये जो हमारा तीन नंबर है ना, ये हमेशा मिलियन में आएगा। ये तीन नंबर हज़ार में है, ये तीन नंबर सैकड़ा में, सैकड़ा हज़ार मिलियन इस तरीके से शुरू होगा तीन तीन नंबर का लेकर के। उसके बाद से अगर कोई और नंबर आ जाता है तो उसमें बिलियन भी आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये तीन सौ अंठानवे पर कमा लगाया ना, तो तीन सौ अंठानवे पूरा लिखेंगे।
क्या लिखेंगे? तीन सौ अंठानवे, तीन सौ अंठानवे मिलियन। क्या? तीन सौ अंठानवे मिलियन। उसके बाद से हज़ार की बात करता है तो आठ सौ छिहत्तर है, इसके बाद कामा लगाया तो लिखेंगे आठ सौ छिहत्तर हज़ार, आठ सौ छिहत्तर हज़ार। उसके बाद से सैकड़ा आता है तो सैकड़ा में तीन सौ अट्ठाईस, तो उसके बाद लिख देंगे हम तीन सौ अट्ठाईस, अट्ठाईस, तीन सौ अट्ठाईस, ठीक है। तो इस तरीके से आप इसे भी शब्दों में लिखेंगे या इसको बोल करके पढ़ेंगे। तो अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में संख्या को किस तरीके से पढ़ेंगे और भारतीय संख्या पद्धति में किस तरीके से पढ़ेंगे आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। अब देखिए एक चीज़ आपको, एक चीज़ हमेशा मतलब आपको काट रहा होगा कि इसमें तीन अंक के बाद कमा लगा है फिर दो दो के बाद, ऐसा क्यों, और इसमें तीन तीन के बाद क्यों लग रहा है, मतलब ऐसा क्यों हो रहा है, ये जानने की इच्छा तो हो रही होगी आपको। तो देखिए कैसे हो रहा है। अब देखिए इस पर चलते हैं, ये हमने इसीलिए लिखवाया है कि आपका डाउट बिल्कुल भी ना रहे। देखिए जब भी हम बात करेंगे इकाई दहाई सैकड़ा के बारे में, भारतीय संख्या पद्धति के बारे में बात कर रहे हैं, तो इकाई दहाई सैकड़ा जो हमारा आता है ये तीनों तो अलग अलग है, ठीक है। उसके बाद से जो हमारा हज़ार आता है ना, इसमें दो पार्ट बन जाते हैं। कितने पार्ट बन जाते हैं? दो पार्ट। और ये तीनों क्या हैं? ये तीनों अलग अलग है। तो पहले तो तीन के बाद कामा लगेगा, उसके बाद से ये हज़ार जो होगा, हज़ार दो होता है, एक हज़ार होता है, एक दस हज़ार होता है, तो दो पार्ट में हज़ार हो जाता है, इसीलिए उसके बाद से दो, दो अंक के बाद कामा लगता है। फिर से ऐसे ही लाख में भी दो होता है, इसीलिए दो अंक के बाद लगता है। ऐसे ही करोड़ में भी दो होता है, एक करोड़ और एक दस करोड़, तो इसमें भी दो अंक के बाद कमा लगता है। ऐसे ही अरब, दस अरब, खरब, दस खरब, ऐसे करके सारे नंबर्स होते हैं, ठीक है। तो दो दो उसमें होते हैं भारतीय संख्या पद्धति में। अगर बात की जाए अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में, तो अंतर्राष्ट्रीय संख्या पद्धति में आप देखेंगे कि पहले मिलियन आया है, उसके बाद दस मिलियन, उसके बाद सौ मिलियन, यानी कि मिलियन की बात कितने बार की गई है? तीन बार की गई है। ऐसे ही बिलियन में भी बिलियन आएगा, उसके बाद दस बिलियन, उसके बाद सौ बिलियन आएगा, उसमें भी तीन बार किया जाएगा उसका बाद, ठीक है। तो इस यही कारण है कि अंतर्राष्ट्रीय पद्धति में तीन तीन अंक के बाद कमा लगता है और भारतीय संख्या पद्धति में दो दो अंक, तीन, पहले तीन अंक के बाद उसके बाद दो दो अंक के बाद कमा लगता है। आशा करता हूँ आपको चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अंतर्राष्ट्रीय पद्धति और भारतीय संख्या पद्धति में कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं होगी, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्या है आगे। एक्सरसाइज 1.1 का काम हो गया। अगर आप इतना पढ़ लेते हैं तो एक्सरसाइज 1.1 के अ, सारे क्वेश्चन आप आसानी से कर ले जाएंगे। जहाँ भी दिक्कत होगी हम एक्सरसाइज भी बताएंगे, सारे क्वेश्चन बताएंगे आपको, टेंशन मत लीजिए। बात करते हैं एक्सरसाइज 1.2 में कौन कौन से, अ, किस किस तरीके के कंसेप्ट आपके यूज़ हो सकते हैं। तो exercise, exercise two, one point two, one point two में कुछ चीज़ें आपको ध्यान देनी है। क्या ध्यान देनी है, क्या याद रखना है आपको? एक मीटर जो होता है ना, वो कितने के बराबर होता है? 100 सेंटीमीटर के बराबर होता है।
एक मीटर कितने के बराबर होता है? सौ सेंटीमीटर। इबारती वाले प्रश्न हैं उसमें एक पॉइंट दो में, तो एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर। ये सब कुछ चीज़ें आपको याद रहनी चाहिए जिससे आप इबारती वाले प्रश्न को कर पाएंगे। एक किलोमीटर में कितना मीटर होता है? एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर होता है, ठीक। एक किलोग्राम में कितना ग्राम होता है? तो एक किग्रा जो होता है ना एक हज़ार ग्राम के बराबर होता है, एक हज़ार ग्राम होता है। एक लीटर में कितना मिलीलीटर होता है? तो एक लीटर बराबर होता है हमारा एक हज़ार मिलीलीटर, ठीक है, एक हज़ार मिलीलीटर। ये आपको चीज़ें याद होनी चाहिए। अगर ये आप याद है तो आपको याद रहता है। तो वन पॉइंट टू में कुछ क्वेश्चंस ऐसे हैं जिसमें इसका यूज़ हुआ है, तो वो आप आसानी से कर पाएंगे, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं हमारा क्या है। थोड़ा सा अब वन पॉइंट थ्री के बारे में देख लेते हैं। वन पॉइंट थ्री में कौन-कौन से कंसेप्ट यूज़ होंगे आपके, वन पॉइंट थ्री में किस किस तरीके के क्वेश्चन आएंगे। तो सबसे पहले हम बता देते हैं आकलन। आकलन में आपको निकटतम दहाई के बारे में पहले बताते हैं। निकटतम दहाई क्या होती है इसके बारे में थोड़ा सा आप जान लीजिए। देखिए निकटतम दहाई जानते ही आप निकटतम सैकड़ा जान लेंगे, निकटतम हज़ार जान लेंगे, ऐसे ही लाख, दो, दस लाख, करोड़, दस करोड़, ऐसे सारा चीज़ में आप जान जाएंगे, तुरंत समझ जाएंगे, बिल्कुल ही बिल्कुल ईजी है। देखिए थोड़ा सा आपको ध्यान देना है, क्या ध्यान देना है, अगर दहाई की बात कर रहा है तो दो नंबर वाली कोई संख्या होगी, जैसे कि हम फिफ्टी थ्री ले लेते हैं या फिर एट्टी टू ले लेते हैं या फिर नाइन्टी एट ले लेते हैं, ठीक है, नाइन्टी एट ले लेते हैं या फिर सिक्सटी नाइन ले लेते हैं। इतना नंबर हमने ले लिया। अब इसका हम निकटतम दहाई ज्ञात करना है, निकटतम दहाई बताना है। तो देखिए निकटतम दहाई में होता क्या है कि अगर आपका इकाई वाला जो अंक है, इकाई वाले अंक की जगह यदि इकाई वाले इकाई वाले अंक क्या हो, यदि इकाई वाले अंक एक, दो, तीन और चार तक हों तब क्या होगा, तब आपको ये चीज़ें तो एज it is लिखनी है, ये पाँच एज it is रखना है। अगर इकाई वाले जगह पे तीन है, यानी कि एक दो तीन चार तक है, इतनी संख्या है इकाई की जगह पे, तो यहाँ पे जीरो बन जाएगा और यहाँ पाँच में कुछ भी ऐड नहीं होगा। अ- अगर यहाँ पे एक दो तीन चार नहीं रहता तो यहाँ पे ये पाँच की जगह पे एक संख्या ऐड हो जाती। जैसे आगे के एग्जाम्पल में समझेंगे जो कि हमने यहाँ पे दिया हुआ है। देखिए दूसरा हम देख लेते हैं आठ दो। तो देखिए यदि इकाई वाले जगह पे क्या हो, एक दो तीन चार हो, तब क्या होगा, ये तो इकाई वाली संख्या जीरो बनेगी ही बनेगी, लेकिन इसमें ऐड नहीं होगा कुछ। अगर चार तक होगा तो कुछ इसमें ऐड नहीं होगा। और वही अगर यहाँ पे इकाई वाले जगह पे आठ है, यानी कि एक दो तीन चार नहीं है, यानी कि यदि इकाई के जगह, यदि इकाई की जगह क्या हो, पाँच छः सात आठ नौ हो, अगर इकाई की जगह पे पाँच छः सात आठ इन संख्याओं में से कोई हो, तब आपको क्या करना है, आठ की जगह पे जीरो तो बनेगा बनेगा, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं, आठ की जगह पे जीरो तो बनेगा ही बनेगा, इस नौ में एक जुड़ जाएगा यानी कि दस हो जाएगा। यानी कि हम इसको निकटतम दहाई की बात करें तो अंठानवे का निकटतम दहाई हमारा हो जाएगा सौ, इसमें बयासी का निकटतम दहाई क्या हो जाएगा अस्सी। ऐसे ही इस तिरपन में यहाँ पे तीन है, अगर यहाँ पे पाँच रहता या पाँच से अधिक कोई नंबर रहता तो यहाँ पे हम पाँच में एक जोड़ देते, छः लिख देते और यहाँ पे जीरो रहता ही रहता, ठीक है। बात समझ में आ रही है। देखिए आपको उसी कंडीशन में आपको एक जोड़ना है जब पाँच से ऊपर वाली संख्याएं इकाई के स्थान पे आई हो, ठीक है। यानी कि इस अंठानवे में इकाई के जगह पे पाँच छः सात आठ नौ ऐसी संख्याएं हैं तो आपको इस नौ में, इस दहाई वाले नंबर में एक जोड़ देना है। क्या करना है, एक आपको जोड़ देना है। तो इस नौ में एक जोड़ेंगे तो दस हो जाएगा और यहाँ पे जीरो लिख देना है, इकाई वाले संख्या की जगह पे क्या लिख देना है, जीरो। वही बात की जाए कि अगर इकाई वाले जगह पे एक दो तीन चार हो तब आपको पाँच यानी कि इस दहाई वाले जगह पे बिल्कुल भी कुछ नहीं जोड़ना है और इकाई वाले जगह पे जीरो एज it is लिख देना है, ठीक। तो बिल्कुल आपको चीज़ें ये समझ में आ गई होंगी। ऐसे ही एक एग्जाम्पल और है, सिक्सटी नाइन हमने लिया हुआ है, तो ये इसका इकाई की जगह पे क्या दिखाई दे रहा है आपको, नौ दिखाई दे रहा है, यानी कि एक दो तीन चार नहीं है। अगर एक दो तीन चार रहता तो नौ की जगह पे जीरो तो बनता ही बनता, लेकिन छः में एक नहीं जुड़ता। लेकिन अगर यहाँ पे नौ है तो छः में एक जुड़ जाएगा, सात हो जाएगा और यहाँ पे जीरो हो जाएगा, यानी कि उनहत्तर का जो हमारा निकटतम दहाई होगा वो क्या होगा, सत्तर होगा। आशा करता हूँ आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए अब बात करते हैं निकटतम सैकड़ा के बारे में। अब निकटतम सैकड़ा के बारे में बात करेंगे। देखिए निकटतम सैकड़ा के बारे में बात की जाए तो एक ऐसा नंबर लेते हैं जैसे कि तीन सौ चौंतीस, ये नंबर हमने ले लिया है। उसके बाद से हम एक और नंबर ले लेते हैं तीन सौ चौरासी, ठीक है। देखिए निकटतम सैकड़ा में क्या होता है, निकटतम सैकड़ा में होता ये है कि इकाई और दहाई वाले नंबर जीरो बन जाते हैं, और अगर दहाई वाले नंबर पे यानी कि बीच वाले नंबर पे अगर एक दो तीन चार रहेगा, यानी कि एक से लेकर चार तक अगर रहेगा तो यहाँ पे कुछ ऐड नहीं होगा, ठीक है, ऐड नहीं होगा। यानी कि अगर इसके जगह पे तीन है तो यहाँ पे हम जीरो और जीरो लिख देंगे, इसके जगह पे जीरो, इसके जगह पे जीरो। अगर इसके जगह पे तीन है, इस दहाई को देखेंगे, अगर इसके जगह पे तीन है यानी कि पाँच से कम है, तब इसके जगह पे हम कुछ जोड़ेंगे नहीं, एज it is बस तीन लिख देंगे, ठीक है। तो इसे कहेंगे हम निकटतम सैकड़ा।
ठीक है, क्या कहेंगे? निकटतम सैकड़ा। और अगर दहाई के जगह पे पाँच से अधिक हो तब इस तीन में हम एक जोड़ देंगे और ये दोनों जीरो लिख देंगे। ठीक है, तो तीन में एक जोड़ देंगे क्योंकि यहाँ पे आठ है, पाँच से अधिक है, तो यहाँ पे चार कर देंगे, इस तीन में एक जोड़ देंगे और ये तो दोनों जीरो हो जाएगा। ठीक है, ये होता है हमारा निकटतम सैकड़ा। तीन सौ चौंतीस का निकटतम सैकड़ा हमारा तीन सौ आएगा, तीन सौ चौरासी का निकटतम सैकड़ा चार सौ आएगा। निकटतम हज़ार क्या है हमारा? निकटतम हज़ार, ये भी जान लेते हैं, ये भी जान लेते हैं। इसके बाद भी अभी और भी चीज़ें मिलेंगी आपको, वीडियो में बने रहिए। देखिए जैसे अगर हम तीन सौ या फिर हाँ पाँच हज़ार चार सौ बत्तीस को लेते हैं या पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस को लेते हैं, तब इसमें देखिए आपको क्या देखना है कि सैकड़ा देखना है। आपने निकटतम दहाई देखा, निकटतम दहाई में हमने इकाई वाले अंक को देखते थे, अगर ये चार पाँच से कम होता था तो इसमें एक नहीं जोड़ते थे और यहाँ पे जीरो लिख देते थे। ओके, अगर ये इकाई वाला जगह पाँच से अधिक होता था तो इसमें हम एक जोड़ देते थे। दहाई में निकटतम सैकड़ा में हमने क्या देखा कि दहाई वाले जगह पे अगर पाँच से कम होता था तो इसमें जोड़ते नहीं थे और दहाई वाले जगह पे पाँच से अधिक होता था तो इसमें एक जोड़ देते थे। निकटतम हज़ार में भी कुछ इसी प्रकार से हमारा अप्रोच रहेगा। यहाँ से जब हम इकाई दहाई सैकड़ा तक जाएंगे तो सैकड़ा में अगर पाँच से कम होगा, ये तीनों तो जीरो बनेगा बनेगा, अगर यहाँ पे पाँच से कम होगा तो इसमें कुछ ऐड नहीं होगा, बल्कि वैसे ही पाँच लिख देंगे और ये तीनों क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर, अगर सैकड़ा के जगह पे हमारा पाँच से अधिक होगा तब इस पाँच में हम एक जोड़ देंगे, इस वाली संख्या में हम एक जोड़ देंगे तो पाँच में एक जोड़ देंगे छः और ये तीनों जीरो हो जाएगा। ठीक है, तो आशा करता हूँ आपको ये भी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। पाँच हज़ार चार सौ बत्तीस का निकटतम हज़ार क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार। पाँच हज़ार आठ सौ बत्तीस का निकटतम हज़ार हमारा हो जाएगा छः हज़ार। तो ये बात समझ में आई, ठीक है, बिल्कुल भी समझ में आई होगी। अब एक चीज़ और जो आपको 1.3 के क्वेश्चन में बहुत ही लाभ देगा, एक चीज़ आपको डाउट बनाएगा और वो चीज़ क्या है, थोड़ा सा आपको दिक्कत करेगा, क्या है हमारा, जैसे कि कोई दो हज़ार तीन सौ पैंसठ कोई नंबर दिया है, इसका निकटतम हमें ज्ञात करना है। इसका निकटतम क्या होगा, सबसे पहले इसको क्या करेंगे, इसको हम तीन अंक के बाद संख्या, भारतीय संख्या पद्धति में इसको हम कामा लगा दिए हैं, कामा लगाए हैं यहाँ पे तीन अंक के बाद हम कामा लगाए हैं, उसके बाद तो कोई नंबर है नहीं, तो इसके बाद कामा लगा दिए हैं। ठीक है, अगर इसके बाद से हमारा दो कामा लगने के बाद से इस संख्या के बाद से अगर तीन सौ पैंसठ है, इन तीनों संख्याओं को देखते हैं, अगर तीन सौ पैंसठ है, यहाँ पे देखिए अगर तीन है, यहाँ पे तीन है, ये नहीं कहा गया है इसमें कि निकटतम हज़ार बताइए, निकटतम सैकड़ा बताइए, फिर भी आपको ध्यान देना है कि ये हज़ार में संख्या है तो यहाँ पे तीन है, यानी कि ये किससे कम है, पाँच से कम है। क्या है, पाँच से कम है, तो यहाँ पे हमारा दो ऐसे ही रहेगा और ये तीनों जीरो बन जाएंगे, ठीक है, इस तरीके से इसमें होगा। अब देखिए एक बात और समझिए, अगर आपको इस तरीके से दे दिया हो सात सौ बासठ, तो इसमें देखिए आठ अठारह हज़ार सात सौ बासठ हमने पहले ही कामा लगा दिया। आपको क्या करना है, अगर कोई नंबर में कामा नहीं होगा तो आपको क्या करना है, तीन अंक गिनना है, कामा लगाना है, फिर दो अंक गिनना है, कामा लगाना है, अगर ज़्यादा नंबर हो तब। इतना ही नंबर है तो एक ही कामा से काम चल जाएगा। अब इसमें देखिए क्या करना है आपको, अगर इसमें कन्फ्यूज़न है कि अठारह हज़ार आ गया, सात सौ बासठ आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे देखेंगे हम कि ये जो नंबर है हमारा कामा के बाद वाला, ये जो नंबर है क्या ये पाँच से अधिक या चार से पाँच से अधिक है या कम है। अगर पाँच होगा या पाँच से अधिक होगा तब हम इसमें अठारह में एक जोड़ देंगे, इसमें हम पूरे में एक जोड़ देंगे अगर ये पाँच से अधिक होगा तो। अगर ये पाँच से कम है तब हम ये एज it is अठारह रख देते और यहाँ जीरो जीरो कर देते। अगर ये पाँच से अधिक है, हमने देख रहे हैं कि सात है, पाँच या पाँच से अधिक होगा तो इसमें हम एक जोड़ देंगे, यानी कि अठारह को हम उन्नीस बना देंगे और ये जीरो तीनों बन जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से इसका निकटतम मान होगा। तो ये है हमारा निकटतम। तो किसी भी संख्या का निकटतम आप आसानी से निकाल लेंगे, अगर निकटतम दहाई, निकटतम सैकड़ा, निकटतम हज़ार ना दिया हो फिर भी, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सारी चीज़ें आपको मैंने बता दिया। अगर आप ये वीडियो पूरी तरह से देखे होंगे, पूरी तरह से समझने का प्रयास किए होंगे तो आपको पूरे एक्सरसाइज के क्वेश्चन आने चाहिए, ठीक है। तो एक बार आप खुद से ट्राई करके देखिए, सारे क्वेश्चन करके देखिए, पूरे NCERT के सारे क्वेश्चन करके देखिए Chapter 1 के। अगर कोई किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट आ रहा हो या फिर किसी भी कंसेप्ट हमने बताया, कहीं भी कोई भी डाउट हो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं हर एक डाउट को क्लियर करूंगा, ठीक है। बात करता हूं कि क्वेश्चंस के हम सॉल्यूशन भी बताएंगे, तो हाँ बिल्कुल बताएंगे। अ, सारे जो एक्सरसाइज हैं उन सभी एक्सरसाइज के क्वेश्चंस के सॉल्यूशन भी आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझा करके मिलेंगे। तो वीडियो आने वाली है, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सारी वीडियोस देखते जाइए। मैथ में आपको बहुत ही अच्छे तरीके से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।